नमस्कार दोस्तों, मैं विकास मल्होत्रा Lal Kitab Astro Centre channel पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, मार्गशीर्ष माह के कृष्ण पक्ष की ekadashi को उत्पन्ना एकादशी के नाम से जाना जाता है। सभी एकादशियों की तरह उत्पन्ना एकादशी भी श्री हरि विष्णु को समर्पित है और बहुत खास मानी जाती है। कहा जाता है कि इस दिन व्रत रखने से पिछले जन्म के पापों का नाश होता है और जब भगवान विष्णु की कृपा मिलती है तो साथ ही साथ धन की देवी माँ लक्ष्मी भी प्रसन्न होती है। उत्पन्ना एकादशी पर आज एक उपाय आपके लिए लेकर आया हूँ। बहुत ही इफ़ेक्टिव उपाय है, बहुत आसान उपाय है, हर कोई कर सकता है। तो उत्पन्ना एकादशी पर ये उपाय करना ना भूलें। अब सबसे पहले तिथि पे बात कर लेता हूँ। उत्पन्ना एकादशी का अगर आप पंचांग देखें तो इसकी शुरुआत होगी 8 दिसंबर को सुबह पाँच बजकर छः मिनट पर और समापन होगा 9 दिसंबर को सुबह छः बजकर इकतीस मिनट पर। तो अगर आप उत्पन्ना एकादशी का व्रत रखना चाहते हैं तो 8 दिसंबर को सबसे बढ़िया रहेगा। लेकिन वैष्णव लोगों का ekadashi मनाने का तरीका, कैलकुलेट करने का तरीका अलग रहता है। तो वो वैष्णव लोग यानी जो इस्कॉन को भी मानते हैं वो लोग भी 9 दिसंबर को इस ekadashi को मना रहे हैं। तो अब आपके पास दो डेट्स हो गई, 8 दिसंबर और 9 दिसंबर। सबसे बेस्ट तो यह है कि 8 दिसंबर को आप मना लें इसे। तो जो उपाय मैं आपको बताने जा रहा हूँ 8 दिसंबर को ही कर लें तो अच्छा है, नहीं कर सकते तो 9 दिसंबर को, क्योंकि कई कुछ लोगों की मान्यता वैष्णव जो है वो 9 दिसंबर को ekadashi मनाएंगे तो वो 9 दिसंबर को कर सकते हैं। दोनों में से किसी भी दिन पर ये उपाय शुरू किया जा सकता है। अब सबसे पहले तो मैं इस उत्पन्ना एकादशी की थोड़ा सा आपको कथा के बारे में बता दूं कि क्योंकि इस ekadashi को इतना महत्वपूर्ण माना जाता है, कहा जाता है ekadashi मनाने की जो प्रथा है वो इसी तिथि से शुरू हुई। कुछ लोग इसे kanya ekadashi के नाम पे भी जानते हैं। कथा आती है कि जब राक्षस मूर को मारने के लिए भगवान विष्णु गए थे तो उस समय पर वो एक जगह पर विश्राम कर रहे थे और उनको विश्राम करते हुए देखकर मूर ने उनको मारने की कोशिश करी। तब भगवान श्री हरि विष्णु के अंश से ही एक कन्या उत्पन्न हुई और उसने उस मूर राक्षस का नाश किया। तो उसके बाद भगवान श्री हरि विष्णु इतना प्रसन्न हुए कि उन्होंने कहा कि इस कन्या का इस इस कन्या को ekadashi के नाम से जाना जाएगा और ये जो उत्पन्ना एकादशी है इसको इसीलिए kanya ekadashi भी कहते हैं। और उन्होंने कहा कि जो भी इस ekadashi पर व्रत रखेगा, मेरी पूजा करेगा, उसको अथाह जो फल मिलेगा, बहुत ज़्यादा जो भौतिक और बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो आध्यात्मिक सुख पाने के लिए इस दिन व्रत और पूजा करते हैं तो वो पूरा होगा। तो आप समझ ही सकते हैं कि इस ekadashi पर अगर हम कोई उपाय करते हैं तो उस उपाय के फलीभूत होने के भी चांसेस बढ़ जाते हैं।
मैं तीन अलग-अलग उपाय लेकर आया हूँ और सबसे बड़ी बात है जो मैं आज उपाय लेके आया हूँ, घर पर ही सारा सामान आपके पास उपलब्ध होगा, आसानी से कर सकते हैं, तो ज़रूर करिए इसका। अब इससे पहले कि क्या उपाय करने ये समझ लीजिए। इस उपाय के लिए आपको मिट्टी के दीपक बनाने होंगे। दीपक का हिंदू धर्म में बहुत महत्व माना जाता है क्योंकि हर देवी देवता की आरती पूजा अनुष्ठान के समय दीपक प्रज्वलित किया जाता है। जो दीपक में घी प्रयोग करना है वो गाय का घी प्रयोग करना है। अगर किसी स्थिति में बहुत ज़्यादा अगर आपको समस्या है कि नहीं हो पा रहा तो आप तिल के तेल का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन फिर मैं कहूँगा कि अगर गाय का घी उपलब्ध हो तो गाय के घी का प्रयोग करके ही ये उपाय को करें। अब ये उपाय क्या हैं? मैं तीन अलग-अलग हेतु के उपाय आपके साथ बात कर रहा हूँ और किस तरह से करना है ये ठीक से समझ लीजिए। सबसे पहले तो अगर आपको धन संबंधित समस्याएं बहुत ज़्यादा रहती हैं, कर्ज बढ़ गया है, कर्ज से मुक्ति चाहते हैं, और बहुत सारे लोग ऐसे भी आते हैं कि सर बहुत वाद विवाद में फंस गए हैं, मुकदमे में फंसे हुए हैं, कचहरी के बहुत झंझट चल रहे हैं, या कई ऐसे लोग हैं जिनके ऊपर कचहरी के, उनको डर है कि हमारे ऊपर कचहरी के झंझट आने वाले हैं। तो इस दिन सबसे अच्छा रहेगा गेहूँ के आटे का दीपक जलाना है। लेकिन अब दीपक जलाने किस तरह से ये समझ लीजिए। ये दीपक पहली बात तो सूर्यास्त के बाद जलाना है, पहली चीज। दूसरी बात यह है कि जब आप इस दीपक को जलाएंगे पहले अपने मंदिर में जला लीजिए। ये दीपक मंदिर में जला जलाने के बाद मंदिर में जब आप जला रहे हैं तो इसके साथ कुछ भी भोग, चाहे वो खीर बना लीजिए, मिठाई रख लीजिए, कोई भी भोग भगवान विष्णु को उनका ध्यान करते हुए, माँ लक्ष्मी का ध्यान करते हुए उनको भोग लगाइए और ये गेहूं के आटे का दीपक जलाइए। नॉर्मल बाती भी लगा सकते हैं, कलावे की बाती भी लगा सकते हैं। अब लेकिन इस उपाय को करना कैसे ये भी समझ लीजिए। ये उपाय शुरू होगा ekadashi वाले दिन से, यानी चाहे 8 दिसंबर को आप मना रहे हो चाहे 9 दिसंबर को मना रहे हो। इसमें करना ये होगा, ekadashi से शुरू करके आपको टोटल 11 दीपक बनाने हैं। 11 दीपक इस तरह से बनाने हैं, पहले दिन आप एक दीपक जलाएंगे, अगले दिन सूर्यास्त के बाद दूसरा, फिर तीसरा, इस तरह से 11 दिन लगातार ये उपाय करना है। आटे का ही दीपक बनेगा। उसी तरह से मिठाई आप भगवान को भोग की तरह चढ़ाएंगे और उस भोग लगाने के बाद बहुत सारे लोग पूछते हैं उसका क्या करना है, उसको प्रसाद की तरह ग्रहण करिए, बाकी लोगों के साथ बांट सकते हैं आप। गेहूं के आटे का दीपक बनाना है। जब आप आटा गूंदेंगे उसके अंदर नमक नहीं होना चाहिए। नॉर्मल दीपक बनाना है, आसानी से बना सकते हैं, किसी भी तरह का कोई शेप की कोई प्रॉब्लम नहीं है, जैसा मर्जी शेप का बन जाए। बस आप ये कोशिश करना है आपको कि ये 11 दिन लगातार ये उपाय करें। घर का कोई भी व्यक्ति कर सकता है।
अब दूसरा जो आप कर सकते हैं, अगर मान लीजिए शत्रुओं से बहुत ज़्यादा दिक्कत रह रही है, बहुत सारे लोग होते हैं जो नौकरी कर रहे हैं, व्यापार कर रहे हैं, पता चलता है कोई ना कोई पंगे करता ही रहता है, कोई ना कोई आपके काम में टांग अड़ाता ही रहता है। शत्रु को परास्त करना चाहते हैं तो ये दिन बहुत खास है। इसके लिए करना क्या होगा, जो जैसे मैंने अभी पहले बताया कि आपको गेहूं के आटे का दीपक आपने बनाना है, गेहूं के आटे को गूंद के दीपक बनेगा। अब उस गेहूं में थोड़ी सी काली उड़द पीस कर मिक्स कर दीजिए और फिर दीपक की शेप में ले आइए। फिर यही क्रिया आपको करनी है, शाम के समय दीपक जलाना है। 11 दिन लगातार दीपक लगेगा। 8 दिसंबर से चाहे शुरू कर लें चाहे 9 दिसंबर से, तो काली उड़द के आटे का दीपक बनाएंगे और भगवान से प्रार्थना करेंगे कि उन शत्रुओं से आपको कहीं ना कहीं बचाते रहें, आपकी विजय कराते रहें। क्योंकि इस ekadashi को कुछ लोग इस तरह से भी मानते हैं कि पाप पर पुण्य की विजय हो गई। आखिरी में अब आप व्यापार में प्रगति चाहते हैं, हरी मूंग का दीपक, बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो घर में सुख शांति चाहते हैं, तो हरी मूंग, जैसे आटे का दीपक आप बना रहे थे तो आटा गूंद लिया था, उसमें थोड़ी सी हरी मूंग पीस कर आप उसको भी मिक्स कर लीजिए और फिर दीपक की शेप बना लीजिए। ये इस आटे का बना हुआ दीपक जलाएंगे। बता ही चुका हूँ पहले कि या तो गाय के घी का या तिल के तेल का दीपक बनेगा और इसको उसी तरह से 11 दिन लगातार 8 दिसंबर या 9 दिसंबर से शुरू करके, सबसे बेस्ट रहेगा 8 दिसंबर से शुरू करिए उत्पन्ना एकादशी मनाना। 8 दिसंबर से आप प्रारंभ करिए, 11 दिन लगातार एक दीपक जलाना है। और दीपक एक बार मंदिर में अपने घर के जला दें, उसके बाद लोग पूछते हैं कहाँ रखें, कहीं भी रख सकते हैं। आप अपने घर में रख लीजिए, कहीं मेन एंट्रेंस डोर पे रख लीजिए, रसोई में रख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, कहीं जाना भी नहीं है। अब आखिर में जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात, अब ये दीपक जब शांत हो जाएगा इसमें से बाती निकाल लीजिएगा और ये दीपक को रोल करके गौ माता को आप ज़रूर खिलाएं, अगले दिन खिला दें तो सबसे बढ़िया, नहीं तो उससे अगले दिन जैसे उपलब्ध होती हैं आपको ज़रूर खिलाइए। नहीं हो पाती, बहुत सारे लोग ऐसा भी कहते हैं कि सर गौ माता नहीं मिल रही, तो कोई बात नहीं, आप इस दीपक को आप पीपल के वृक्ष के नीचे छोड़ दीजिए, वहाँ पर भी चींटी चींटे इसको खा लेंगे। यानी हमने कोई भी चीज़ की वेस्टेज नहीं करनी। सबसे बड़ी बात यह है कि उपाय करते हुए कहीं पर भी नुकसान किसी का ना हो, कोई वेस्टेज ना हो, सब चीज़ें काम आ जाएं, ये हमारा मोटिव है। आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा आपको। उत्पन्ना एकादशी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। श्री हरि विष्णु को के दरबार में जय श्री विष्णु, जय श्री हरि विष्णु, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः जरूर लिखें। धन्यवाद दोस्तों।